नमस्कार, Shabd Sanchi के न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। आइए शुरुआत करते हैं आज की ताजा हेडलाइन से। रीवा जिले के बैकुंठपुर तालाब में उतराती हुई मिली अज्ञात व्यक्ति की लाश। रीवा में हत्या का आरोप लगाते हुए शव रखकर परिजनों ने किया चक्का जाम। मऊगंज विधायक प्रदीप पटेल ने पुलिस अधिकारियों पर लगाए गंभीर आरोप। रीवा महापौर ने नियम विरुद्ध तरीके से हो रही प्लॉटिंग को लेकर निगमायुक्त को लिखा पत्र। रीवा में रानी तालाब स्थित मां कालिका का किया गया सोलह श्रृंगार। रीवा के कृष्ण राज कपूर ऑडिटोरियम में लहेरियों गरबा का आयोजन। बैतूल में आज जन्मी बेटियों को बांटे गए सोने के लॉकेट। केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल स्थित घर में किया कन्या भोज का आयोजन। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने मां अम्बे की की पूजा अर्चना और प्रदेशवासियों के कल्याण की की मंगल कामना। उज्जैन में महाष्टमी पर माता को किया गया मदिरा का भोग। छाछठ साल के नोएल टाटा अब टाटा ट्रस्ट के बने चेयरमैन। नासिक आर्टिलरी स्कूल में दो अग्निवीरों की मौत। अब खबरें विस्तार से। रीवा के कृष्ण राज कपूर ऑडिटोरियम में बारह और तेरह अक्टूबर को लहरियों गरबा का आयोजन किया जाएगा। ये कार्यक्रम की थीम महिला सुरक्षा और स्वच्छता पर आधारित रहेगी। आयोजन समिति के अध्यक्ष चेतना मिश्रा ने इस प्रोग्राम के बारे में विस्तार से बताया है।
आगामी प्रोग्राम हमारा लहरियो गरबा का है, जो पिछले विगत तीन सालों से चल रहा है। तो जो सीज़न वन था उसको हमने रोड सेफ्टी की थीम को लेकर किया था, सीज़न टू वोटर अवेयरनेस की थीम के साथ किया और अब हम करने जा रहे हैं बारह और तेरह अक्टूबर को सीज़न थ्री करने जा रहे हैं लहरियो गरबा का, जिसकी थीम है बारह तारीख के लिए महिला सुरक्षा और तेरह तारीख के लिए हमने थीम रखी है क्लीनिनेस अवेयरनेस कैंपेन के रूप में।
रीवा जिले के बैकुंठपुर थाना क्षेत्र के ग्राम बड़ी सौर में शुक्रवार सुबह तालाब में उतराती हुई एक अज्ञात व्यक्ति की लाश मिली, जिसकी सूचना ग्रामीणों ने पुलिस को दी, लेकिन जानकारी देने के बाद भी काफी देर तक पुलिस नहीं पहुंची। लाश मिलने की खबर से इलाके में हड़कंप मच गया। मौके पर ग्रामीणों की भारी भीड़ जुट गई। तालाब में पानी कम होने की वजह से इसे हादसे की बजाय हत्या बताई जा रही है। बता दें कि बैकुंठपुर क्षेत्र में लाश मिलने की ये दूसरी घटना है। एक दिन पूर्व दोहा गांव में लाल गांव से लापता युवक की लाश मिली थी। रीवा में दुर्गा पंडाल गए युवक की तीसरे दिन लाश मिलने के बाद परिजनों ने अपहरण कर हत्या का आरोप लगाते हुए शुक्रवार को शव रखकर चक्का जाम कर दिया। परिजन कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। परिजनों ने थाने में गुमशुदगी की एफआईआर भी दर्ज कराई थी। एक दिन पूर्व बैकुंठपुर के दोहा गांव में युवक की एक लाश मिली थी, जिसकी शिनाख्त लाल गांव अटरिया निवासी इक्कीस साल के हर्षित सिंह के रूप में हुई है। मऊगंज जिले के विधायक प्रदीप पटेल लगातार नशे के खिलाफ काम कर रहे हैं, लेकिन इस पर लगाम नहीं लग पा रही है, जिसके चलते पिछले दिनों उन्होंने एसपी के सामने दंडवत होकर कार्रवाई की अपील भी की थी। अब मीडिया के सामने विधायक ने पुलिस अधिकारियों पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा है कि आईजी व पुलिस अधिकारी नशा कारोबारियों को संरक्षण दे रहे हैं, जिससे लगातार आपराधिक घटनाएँ बढ़ रही हैं।
कि जो यहाँ पर ये अवैध कारोबार करते हैं, किसी न किसी के दम से कर रहे हैं। सरकार हमारा नशा के विरोध में अभियान चल रहा है, प्रदेश सरकार, हमारे मुख्यमंत्री, हमारे मंत्री, हमारे सांसद, हमारे हम स्वयं इसका विरोध कर रहे हैं। सरकारें नशा के विरोध में अभियान चलाई हुई है, तो सामने वाले को किसी ना किसी का तो संरक्षण चाहिए, क्योंकि वो बंद नहीं करना चाहता अपराधी, वो उसकी आय का जरिया है, उससे समाज से कोई मतलब नहीं, उससे दुर्घटना से कोई मतलब नहीं, उस अपराध से कोई मतलब नहीं, उसकी मृत्यु से कोई मतलब, किसी के घर बर्बाद होने से उसको मतलब नहीं, तो उसको संरक्षण चाहिए। और उस संरक्षण के लिए उसने आसान सा तरीका निकाले कि अब जब कोई लीडर, कोई सरकार सहयोग नहीं कर रही है, तो फिर उन्होंने वरिष्ठ अधिकारी को पकड़ना शुरू किया। इसमें आईजी सामने आए। आईजी का नाम केवल इसलिए आ रहा है क्योंकि वो लोग आईजी का नाम लेते, कोई मैं नहीं ले रहा। ये लोग अपराध ही करने, अपराध करने वाले, अवैध गोरेक्स गांजा करने वाले लोग खुलेआम बोलते हैं कि भाई मेरी भी आईजी से बात हो गई, नहीं छोड़ो छोड़ो मैं आईजी साहब से बात हो गई। ये सब क्या है? अगर खुलेआम किसी का नाम अपराधी के मुंह से लिया जाएगा तो स्वाभाविक है उनका नाम आएगा। एडिशनल एसपी का खुल करके नाम आ रहा। आज भी वो, वो बोलते थे मैं अपराधी के साथ बैठा, दस दस मुकदमे जिसके ऊपर है और उसके ऊपर गांजे और इसके अवैध कारोबार का आरोप है, उसकी फोटो आज वायरल हो गई ना। आखिर जनता के बीच में कोई चीज छिप नहीं सकती, इसलिए उनका नाम लिया गया है। और ये बात सही है कि किसी ना किसी के संरक्षण के बिना क्षेत्र में किसी प्रकार का अपराध हो।
रीवा नगर निगम के महापौर अजय मिश्रा बाबा ने नियम विरुद्ध तरीके से नगर निगम क्षेत्र में हो रही प्लॉटिंग को लेकर कमिश्नर को पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने बताया है कि जगह-जगह नियम विरुद्ध तरीके से प्लॉटिंग हो रही है, जिससे शहर की सुंदरता बिगड़ने के साथ ही राजस्व को भी नुकसान हो रहा है। प्लॉटिंग के लिए नदी नालों को पाटा जा रहा है। महापौर ने निगमायुक्त से कार्रवाई करने की मांग करते हुए उन्हें अवगत कराने को कहा है। रीवा में अष्टमी के दिन रानी तालाब स्थित मां कालिका का विधिवत सोलह श्रृंगार किया गया। मंदिर के पुजारी ने बताया कि रीवा राजघराने से प्राप्त सोने चांदी के आभूषणों से प्रतिवर्ष अष्टमी के दिन माता का पूरा श्रृंगार किया जाता है। इस वर्ष भी मां काली का सोने के मुकुट सहित लाल चुनरी के साथ सोने चांदी के आभूषण पहनाए गए। मां सोलह श्रृंगार के दर्शन के लिए भक्तों की भारी भीड़ जुटी रही। नवरात्रि पर शुक्रवार को अष्टमी नवमी तिथि पर केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान और उनकी पत्नी साधना सिंह चौहान ने भोपाल स्थित घर में कन्या भोज का आयोजन किया। शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि संपूर्ण देश नौ दिन तक श्रद्धा और भक्ति के भाव में डूबा रहा। हमने भक्ति भाव से भरकर देवी मां की पूजा की और आज मां से यही प्रार्थना है कि वह सब पर कृपा और आशीर्वाद की वर्षा सदैव करती रहें। इसके साथ ही रीवा में भी नवरात्रि पर जगह-जगह कन्या पूजन और कन्या भोज का कार्यक्रम किया गया। बैतूल में जिला अस्पताल में आज अष्टमी और नवमी पर जन्म लेने वाली बेटियों का पूजन किया गया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत ये कार्यक्रम किया गया। समाज सेवियों ने उन्हें उपहार के रूप में सोने का लॉकेट और चांदी का सिक्का भी दिया। महर में आयोजित तीन दिवसीय उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत समारोह का समापन हो गया। समारोह के अंतिम दिन स्थानीय और क्षेत्रीय नवेदित कलाकारों ने संगीत सभा पूर्व रंग में नाट्य नाटिका, देवी गीत और भजन गायन से दर्शकों और श्रोताओं को भक्ति भाव से ओतप्रोत कर दिया। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने दुर्गा अष्टमी पर उज्जैन के जयसिंहपुरा में देवी पंडाल पहुंचकर मां अम्बे की विधिवत पूजा अर्चना की और प्रदेशवासियों के कल्याण की मंगल कामना भी की। उन्होंने सभी श्रद्धालुओं को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि इसी प्रकार दशहरे पर्व पर भी आनंद बरसे, सभी त्योहारों पर मां अम्बे का आशीर्वाद बना रहे। उज्जैन में नवरात्रि की महाअष्टमी पर शुक्रवार को शासकीय नगर पूजा की गई। कलेक्टर नीरज सिंह ने 24 खंबा माता मंदिर में महामाया और महालया माता को मदिरा का भोग लगाकर पारंपरिक पूजन भी किया। इसके बाद कलेक्टर की अगुवाई में एक दर्जन से अधिक पटवारी, कोटवाल सहित कई अधिकारी, कर्मचारी और श्रद्धालु सड़क पर मदिरा की धार लगाते आगे बढ़े। शासकीय दल ने ढोल बैंड बजाते हुए 27 किलोमीटर के दायरे में आने वाले 40 मंदिरों की पूजा की। नगर पूजा की यह परंपरा राजा विक्रमादित्य के समय से चली आ रही है। इसके लिए आबकारी विभाग शराब की 31 बोतल निशुल्क राजस्व विभाग को देता है। छाछठ साल के नोएल टाटा अब टाटा ट्रस्ट के चेयरमैन होंगे। वे रतन टाटा के सौतेले भाई हैं। 9 अक्टूबर को रतन टाटा के निधन के बाद नोएल टाटा एक लौते दावेदार थे। हालांकि उनके भाई जिम्मी का नाम भी चर्चा में था, लेकिन वे पहले ही रिटायर्ड हो चुके हैं। मुंबई में ट्रस्ट की मीटिंग में नोएल के नाम पर सहमति बनी है। महाराष्ट्र के नासिक में आर्टिलरी सेंटर में फायरिंग प्रैक्टिस के दौरान दो अग्निवीरों की जान चली गई। आर्टिलरी स्कूल में गुरुवार को फायरिंग की प्रैक्टिस चल रही थी। इसी दौरान तोप में गोला लोड करते वक्त ब्लास्ट हो गया। घटना में अग्निवीर गोहिल विश्वराज सिंह और शैफत सिद्ध की मौत हो गई। मौसम की बात करें तो देश भर से मानसून की विदाई के बाद बारिश का दौर थम गया, लेकिन एक बार फिर से बारिश शुरू हो गई। मौसम विभाग ने कहा है कि 12 से 16 अक्टूबर के बीच तमिलनाडु, केरल, साउथ कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र, अरुणाचल प्रदेश और गुजरात में तेज बारिश होगी। इधर मध्य प्रदेश और राजस्थान के कुछ जिलों में भी बारिश की संभावना है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। कल फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ। जुड़े रहिए Shabd Sanchi से। धन्यवाद।